हलो दोस्तो मेरा नाम है राम और आप देखे रहे हैं राम जी टेक्निकल दोस्तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ बेटी बचाओ सौरी बेटरी बचाओ के बारे में यहां दोस्तो आपको तो पता होगा नरिंद मदी की सरकार से काफी सारे लोग इंस्पार हुए यहां दोस्तो क्योंकि कुछ दिन पहले ही आपको मालूम चला होगा या फिर आप यूज़ भी कर रहा होगा कि यूटूब में आपको जो आपका एप है उसमें डार्क मोड में भी आ गया है चाहे बेफसाइट हो उसका या फिर जो एंडूड एप हो डार्क मोड का जो है आपको option मिल रहा है ताकि आपकी जो फोन की बैटरी है उसको बचायत जा सके दोस्तो उसी चीज़ से इंस्पायर होकर फिर फेस्बुक ने अपने मेसेंजर को जल्दी डार्क मोड में लाने के लिए पहल कर दी है शुरूप और जोस्तो जल्दी हो सकता है फेस्बुक अप अपने मेसेंजर एपमें डार्क मोड ला सके अब दोस्तो इसको इस्तेमाल कैसे करेंगे वह पहले ही सीख लिजिए दोस्तो क्योंकि यहां पर हम मैं बता दूब को सुसल मेडिया फेस फेस्बुक और एपनी जो मैसेंजिंग अप है मेसेंजर को जल्दी डुनों को डार्क मोड में लाने की तयारी में है और हला कि इस पर मतलब ऐसे रिसर्ज भी चल रहे है इस फीचर के तहरे दोस्तों आप मेसेंजर एप के बैक्राउंड को डॉर्क कर सकेंगे और दोस्तों डॉर्क करने के बाद आपकी जो बैटरी करते हैं तो उसमें आपका जो है वाइट बैग्राउंड से ज्यादा बैटरी खर्च होती है इसलिए यूटूब में यूटूब में जो है फीचर डाला था डार्क मोड वाला अब दोस्तों यही फीचर जो है सेम सोसल मेडिया प्लेटफर्म यानि फेस्बूक अपने वहीं वाला है तो डोस्तों एक आनदर जो दोस्तों आपको वरकिंग पूर्गयर का जो है नोटिफिकेशन भी दे दिया है तकि मतलब जल्दी वह चीज आ सकता है तो जलिए जान लेते इसके फीचर के बारे में तो छीचर के तह तो आपको यूघर एप के background को black यानि dark कर पाएंगे और जब user dark mode on करेंगे तो app का text जो है जो text होता है वो white हो जाएगा लेकिन ध्यान रहें दोस्तों messaging में जो सब्द या चीजे रंगीन element में दी गई हैं उनमें कोई भी बदलाव नहीं होगा यहाँ पर सिर्फ आपको जो है white जो है दिखता है वो आपको black हो जाएगा यानि dark mode में हो जाएगा और आपका text रहेगा वो white में हो जाएगा तो दोस्तों चली जान लेते हैं कैसे आप कर सकते हैं इस feature का इस्तमाल दोस्तों खबरों की माने तो इसमें बताया जा रहा है कि इस mode को activate करने के लिए users को messenger app में me section जो होता है उसमें जाना पड़ेगा और यहां एक toggle दिया गया है इससे आप इस dark mode को चेंज कर सकते हैं यानि उसको convert कर सकते हैं dark mode में आपको बता दे कि यह अभी testing चल रहा है इसका अभी globally launch नहीं हुआ है facebook का कहना है कि सभी testing प्रिक्रिया को सफलता पूर्वक यानि कि पूरा test करने के बाद सुचार उरूप से चलने लगा तो ही वह उसको globally launch करेंगे तो दोस्तों इसमें आपको समय लग सकता है वैसे आप YouTube का तो इस्तिमाल कर रहे होंगे अगर आपको नहीं पता है तो आप जा ही मैं में लोगा किसी next video में तक लिए thank you so much for watching आपके कोई comment और सुजाओ हों तो हमें comment करके जरूर बताए और इस video को like कीजिए साथ में अपने सभी दोस्तों को वेजिए जो भी Facebook यूज करते हैं ताकि उनको भी इस जो feature है इसका पहले से आपको पता चल सके तो दोस्तों इ आप हमारी चैनल पर पहली बार आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ब्रेस कर दीजिए बाइबाई